पांच राज्यों के विधन सभाच चुनाव के नतीजे आने के साथ ही लोगसभाच चुनाव की तस्वीर पर पड़ी धुन भी अब साफ होती दिख रही है इन चुनावों को पहले ही लोगसभाच चुनाव के सेमी फाइनल के तौर पर देखा जा रहा था चुनाव के लिहाज से मध्यप्रदेश, राजिस्थान और 36 गड़ बीजेपी के लिए बेहद एहम राज्य थे तीनों राजियों में बीजेपी की सत्ता थी, एमपी और 36 गड़ में तो पिछले 15 सालों से बीजेपी का कबजा था और इन तीनों राजियों में कॉंग्रिस अकेले अपने दम पर बीजेपी का मुकाबला कर रही थी कल तक जो अखिलेश और मायवती बीजेपी के खिलाफ विपक्ष की महाबैठक में शामिल भी नहीं हुए थे वो फिर से हाथ का साथ पकड़ने को बेकरार दिखे यूपी के पूर्व सीएम और समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने बीजेपी पर तंच कस्ते हुए ट्वीट किया और इस ट्वीट के जरिये 2019 के लड़ाई का भी संकेत दे दिया अखिलेश ने कहा कि जब एक और एक मिलकर बनते हैं ग्यारा तब बड़े बड़ो की सत्ता हो जाती है नो दो ग्यारा यहीं दुपेर होते होते उन्होंने ये भी साफ कर दिया कि अगर सरकार बनाने के लिए कॉंग्रेस को जरूरत पड़ी तो समाजवादी पार्टी साथ भी देने को तयार है वहीं दूसरी तरफ बीएसपी सुप्रीमो मायावती भी फॉरन आक्शन में आ गई सबसे ज्यादा मध्यप्रिदेश के नतीजों ने परेशान किया कई बार यहां कॉंग्रेस और बीजेपी की टकर बराबरी पर पहुंच गई और सत्ता की चाबी अन्ने के हाथ जाती दिखी ऐसे में मायावती की नजरे भी कॉंग्रेस के हाथ पर टिक गई इससे पहले कि बीजेपी मायावती से कुछ उम्मीद करती बहन जी ने साफ कर दिया कि वो बीजेपी के साथ नहीं जाएंगी उन्होंने अपने सभी जीतने वाले विधायकों को हिदायत दी बिना किसी देर के वो दिल्ली पहुंचे तीसरा और सबसे ज्यादा चौकाने वाला नाम रहा शिवसेना का शिवसेना अक्सर मोधी सरकार के खिलाफ बोलती आ रही है लेकिन इन नतीजों के बाद शिवसेना किनेता संजेराउत ने राहुल गांधी की तारीफ की और कहा कि ये हम सब की हार है कुल मिलाकर इन चुनावों में अच्छा प्रदर्शन कर कॉंग्रेस को नई संजीबनी मिल गई है कारिकरता पूरे जोश के साथ चुनाव की तयारी में लग जाएंगे इतना तह है कि कॉंग्रेस के इस प्रदर्शन के बाद विपक्षी एकता की बात को एक बार फिर बल मिलेगा